अध्याय नमबर तीसरा बर्निका का पार्ट नमबर जो है पार्ट का जो नाम हुआ है मा कहानी मा जो है क्या है कहानी है और मा कहानी के बारे में इस चेप्टर में हम लोग देखेंगे तो चलिए देखते हैं पहला question है पहले जो भी विद्यारती जूर चुके हैं पहले वीडियो को share कर दीजिए अपने दोस्तों के पास और जो भी द्यारती जूरे हैं वीडियो को like कर दीजिए और पहले दोस्तों के पास share कर दीजिए और शेयर करने के बाद जो भी द्यार्थी नए है इस चैनल पर वो चैनल को क्या कर लिजिए सब्सक्राइब कर लिजिए चलिए आगे बढ़ते हैं पहला question है कि इस्वर पिटलिकर क्या चीज़ा है इस्वर पिटलिकर किस भासा के कथाकार है जो इस्वर पिटलिकर है वो किस भासा के कथाकार है option number में दिया हुआ है मल्यालम के मराठी के गुजराती के अब भुजपूरी के 23 पिटलिकर जो थे वो कहां के गुजराती के कथाकार थे अगला question देखते हैं दो नमबर में है मंगू की बड़ी बहन का नाम क्या था जो मंगू थे उसकी बड़ी बहन का नाम क्या था कम्मू था नमी था या गीता था या लचमी था तब मंगू की जो बड़ी बहन थी उसका नाम क्या था कम्मू मंगू की बड़ी बहन का नाम कम्मू था चलिए अगला कोश्चन देखते हैं तीर नमबर और जो भी विद्यार्थी जूड़ है वीडियो को लाइक जरूर किजिए और अपने दोस्तों मित्रों के पास जरूर सेर किजिए ताकि हरे का स्टुटेंट इस वीडियो को देखे और आगे भी हारवूर की तैयारी करने में सफल हो और आगे बहुती परिच्छा में एक जाम में अच्छे मार्क्स लावे तो आप लोग सभी विद्यार्थी के पास ये वीडियो ज़रूर पहुचाए ती है अगला कोश्चन है लच्मी के पती का नाम क्या था जो लच्मी के पती था कौन था बिरेंदर था लच्मन था राजेस था या महेस था तो लच्मी के पती का जो नाम था वह जो था क्या चीज़ था लच्मन था क्या चीज़ था लच्मन ऑप्सन नंबर भी हो जाएगा आप लोग लाइब सेक्शन में इंसर जिरूर देते चलिए आगे बढ़ते हैं चार नंबर की और चार नंबर में हैं किस नदी पर बांध के नीचे लच्मी का घर था किस नदी के बांध के नीचे जो है लच्मी का घर था गंगा नदी या मुना नदी सरसती नती या देवी नदी तो जो लच्मी का घर था वह कौनसा नदी के बांध के नीचे था तो वह जो था कौन नदी था अप लगे इंसर दीजिए डी में क्या चीज हो जाएगा देवी नदी के नीचे था भी नदी के निचे चलिए आगे बढ़ते हैं पाच नंबर क्यों पाच नंबर में हैं मंगू को लोग कहां भरती करने की सलाह देते हैं गवसाला में पाटसाला में कारगाह में या अस्पताल में तब मंगू को जो है लोग भरती करने के लिए कहां बोलते हैं अस्पताल में बोलते हैं कहां बोलते हैं अस्पताल में गाउं के लोग क्या बोलते हैं कि अस्पतालें भरती कर दीजिए यह भी क्या हो जाएगी ठीक हो जाएगी चली अगला कुस्चन देखते हैं छे नंबर छे नंबर है कि जनम से ही पागल कौन थी जनम से ही प्यारवच्चो कौन पागल थी लचमी थी कि पापती कि सीता की मंगू कौन थी आप लोग एंसर जरूर देते चली यह लाइब सिक्षन में तो इसका जो एंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा जनम से ही पागल जो थी वह मंगू तो कौण थी मंगू अगला क्विश्चन बढ़ते हैं साथ नमबर क्यों कि शाद में है मंगू की मां अस्पबशन को किसकी उपमा मा देटी जो मंगू की मा थी वह अस्पताल को किसकी उपमा देती थी गवसाला की पाटसाला की या कारागार की या छात्रबास की तब मंगू की मा जो थी वह गवसाला को किसकी देती थी तो गवसाला को किसका गवसाला को उपमा देती थी मंगू की मा चली अगला कोस्चन देखते हैं आठ नमबर कोश्चन है कि मा कहानी किस भासा में अनुदित है मा जो कहानी है वह किस भासा में अनुदित है मा कहानी किस भासा में अनुदित है कन्नर में, गुजराती में, तम्मिल में या फिर उडिया में तो मा कहानी जो है हुआ पैरे बच्चो कौन भासा में है गुजराती भासा में चली आठ नमबर देख नो नमबर है कि मंगू की मा के कितने संताने थी तो मंगू की मा के चार संताने थी और मंगू की अलावा पूछे मंगू के अलावा मंगू की अलावा उसकी मा के कितने संताने थी तत तीन और मंगू की मा के कितने संताने थी तत चार दोनों कोश्चन पूछा जाता है एक जाम में और सभी क्या है भी भी आई कोश्चन है आप लोग जरूर इसको अपने दोस्तों के पास सेर किजी और जो भी प्यारे बच्चों इस चैनल पर नए है चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लीजिए चली आगे बढ़ते हैं देस नंबर की और मंगु की अलावा उसकी मां को कितने संताने थी देखिए आगे है न अगला कोश्चन अभी जेस्ट बताएं कि मंगु के अलावा उसकी मां की कितने संताने थी ता मंगु के अलावा उसकी मां की तीन संताने थी कितने संताने थी ती चार संताने थी चली आगे बढ़ते हैं 11 नंबर की ओर एक 11 में है कि मा कहानी लेखक द्वारा रचित है सिरी निवाजी द्वारा साथ कोड़ी होता द्वारा इस वर पिटलिकर द्वारा सुजाता द्वारा जो मा कहानी है उसका कौन है 23 पिट्लिकर कौन है इस वर पिट्लिकर आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों बारा नंबर में 12 नंबर में है कि मंगू 12 कुछ देखे मंगू किस कहानी की पात्र है जो मंगू थी वह किस कहानी की पात्र तब मा कहानी की है कौन कहानी की है मा कहानी का पात्र है मंगू जो है किस कहानी के पात्र है मा कहानी के पात्र आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्छों बारा नमबर की ओर आते हैं तेरा नमबर तेरा में है मा कहानी का परमुख पात्र कौन है जो मा है उसका कहानी का परमुख पात्र कौन है लच्मी है, सीता है, अजमा है या मंगू है तब मा कहानी का जो परमुख पात्र है वह कौन है मंगू है चलिए अगला चौदा नंबर की और बढ़ते हूँ चौदा नंबर में है कि मंगु की मां को कितने पुत्र थे मंगु की मां को कितने पुत्र थे तब मंगु की मां को दो पुत्र थे कितने पुत्र थे मंगु की मां को कितने दो पुत्र थे आगे बढ़ते हैं 15 नंबर क्यों पंदरा नंबर में हैं मंगू कैसी लड़की थी मंगू जो थई कैसी लड़की थी अच्छी लड़की खराब लड़की पागर लड़की या गुंगीर इसका जो एंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा प्यारे बच्छों आप लोग एंसर देते चलिए और जो भी विद्यार थी जूड़े हुए हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए और आपने दोस्तों मित्रों के पास सेर कर दीजिए और जो भी प्यारे बच्छों नए हैं चैनल पे वो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लीजिए चलिए तो इसका एंसर आप लोग 15 नमबर की दीजिए तो मंगु कैसी लड़की थी पागल लड़की थी मंगु पागल लड़की थी आगे बढ़ते हैं सलला नमबर क्यों शुला नंबर में मंगू की उम्र कितनी थी? जो मंगू थी उसकी उम्र कितनी थी? 12 वर्स, 13 वर्स, 14 वर्स या फिर 15 वर्स तब मंगू की उम्र जो थी वह कितना थी? 12 वर्स था मंगू के उम्र 12 वर्स था आगे बढ़ते हैं सत्रा नमबर में मा कहानी में किसकी ममता का बर्नन किया गया है पिता का, मा का, पुत्र का या पुत्री का तो मा कहानी में है जो किसका मा के बारे में बर्नन किया गया है किसके बारे में प्यारे बच्छो मा के बारे में ने बर्नन किया गया है तो मा कहानी में जो है किस के बारे में बर्नन किया गया है मा के बारे में चलि यागे बढ़ते हैं अठरा नमबर क्यों अठरा नमबर में है मा किस भासा में रचित है मा कहानी जो है वह किस भासा में रचित है बंगला में है उड़िया में है गुजराती में है या राजा स्थाने में तो मा कहानी जो है वह कौन भासा में है तो वह जो है कौन भासा में गुजराती भासा में कौन से भासा में है पेर बच्चो गुजराती भासा में चलिए आगे बढ़ते हैं 19 नंबर क्यों है 19 में हैं किसके पागलपन में सुधार देखकर मंगू को की मां को अस्पताल ले जाने की सला दे रहे थे मतलब गाओं की लोग किसको पागल मतलब गाओं की लोग क्या कर रहे थे मंगू की मां को सला दे रहे थे क्या चीज सला दे कि रैत कास्पा ले जाने लिए की तो किसके उपञत ऑफ इस पताल ले जाने के लिए इसला दे इसके उपमा पागलपन में सुधार देकर तेख गाउं की लड़की तो ठीजी खुसुम नहीं धी गुषुम थी, इसलार साटба के वह भी पागल हो गई थी पागल हो गई थी तो यह जब अस्पाताल गई तो यह ठीक हो गई जिसके कारण वहां के लोगों ने मंगू की मा को भी क्याद ले देने लगें तो किसको देख कर कुसूम को देख कर चलिए आगे बढ़ते हैं 20 नंबर 20 नंबर में है इस्वर पेट लि लेकर का जो रशना है हुआ है खून की सगाई क्या है खून की सगाई भी नंबर आगे बढ़ते हैं 21 नंबर क्यों 21 में है कि मा कहानी के द्वारा अनुदित है मा कहानी किनके द्वारा अनुदित है बियार नारायन बियार चौप्रा या गोपाल दास नागर या इस वर पे नागर द्वारा रच अनुदीत है 22 में आते हैं प्यारोच मंगू को पागल पन का रोग कब से था मंगू जो पागल थी तो वह रोग कब से था छव बर्स से था या जन्मजात से था या दस वर्स से या इन में से कोई नहीं तब मंगू को पागल पन का जो रोग था हुआ कि कब से था जनमजात था मतलब जनम से ही क्या थी मंगू पागल पागल थी चलिते समयाति हैं मंगो जिस अस्पताल में भर्ति कीस आति है उस अस्पताल का कर्मचारी कैसे रहते हैं विवार कुसल है या अव वेवहारिक हैं या कठोर सभाव के या अनुभवहीन है तो उस अस्पताल के जो करमचारी थे कैसा थे वेवहार कुसल थे कैसा थे वेवहार कुसल आगे बढ़ते हैं चोविस में मा जी में मंगू को अस्पताल में भरती करने के बाद क्या परिवर्तन हुगा मतला मा जी मंगू को अस्पताल में भरती करना के बाद उसमें क्या परिवर्तन हुगा बहुत परसन हुई पोते की सेवा में लग गई या वहा भी पागल हो गई या इन में से सबी होगा तो इसका जो है क्या हो जाएगा सई अंसर सी नमबर वह अभी क्या हो गई पागल हो गई मतलब जब मां अस्पताल में भरती कर दिक इसको मंगू को तो धीरे धीरे दीरे दीरे वह अभी क्या हो गए है पागल हो गए है दीरे दीरे मंगू की मा भी पागल हो गए चेलिए 25 में है मा कहानी में कौन पागल था मा जो कहानी है उसमें कौन पागल था मंगू की मा था या मंगू की भाई या मंगू का बहन 23 का जो इंसर हो जाएगा हुआ हो जाएगा बी नंबर मंगू जो थी क्यां थी पागल थी आगे देखते हैं 26 नंबर और लाइस्ट कोश्चन 26 में है इस तरह पागल पूत्री को तो एक मां ही पाल सकती है या किसकी युक्ति है इस तरह पागल पूत्री को तो एक मां ही पाल सकती है किसकी युगति और कि कि माजी के पूत्री के समाज के लोगों की या अस्पताल की करमचार को तो इसका अई नम्बर को कि इस तरह कि पागल की पुत्री एक मां ही पाल सकते या पंग्तियुशी से लिया गया समाज की लोगों ने बोला तो यह होगा है टोटल 26 कोश्चन हम लोग ने देख लिए हैं टोटल 26 कोश्चन इससे ज्यादा कोश्चन आप लोग को एकजाम में नहीं पूछा जाएगा प्यारे बचो और सभी क्या थे बीवी आई कोश्चन थे सभी जो है बीवी आई क्यास c प्यारे बचूंऊंथ इसको आप लोग एक हभर जरूड एक वार से दो बार जरूड देख लिए और और सभी को कॉपी पर क्या कर दिए लिख लिजी कोपी पर लिख लिजी अगर जो आप लोग कि नहींल लिखना चाहते हैं तो आप लोग पेड गुरूप चलता तो पेड़ गुरूप भी जोयन कर सकते हैं उसमें आप लोग को अभी ओफर में जो है 149 रुप्या 15 अगस्त के ओफर पर जो है अभी छोट दी आ गया है तो 169 रुप्या लोग को पेड़ करना पड़ेगा पेड़ करने के लिए आप लोग को इस नंबर पर पेड़ किजीएगा पेड किजिएगा इस नमबर पे 75, 41, 89, 83, 70 इस पेड करने के वाद आप लोग इसी नमबर पे स्क्रीन सोट भेज दीजिएगा पहरे उच्छो इस पे भेजने के वाद आप लोग के गुरूप मैड कर दीजिएगा और आप लोग को हर एक दिन जो है सब्जेक्टिव अब्जेक्टिव का पीडियाफ और नोट्स मिलते रहेगा पीडियाफ और नोट्स तो जो लोग नहीं लिखना चाते हैं आप लोग पेड़ गुरूप भी जोईन कर सकते हैं तो चलिए प्यारे बच्चो कल की वीडियो मिलते हैं तब तक आप लोग जो भी प्यारे बच्चे जुड़े हुए वीडियो को लाइक कर दिजिए अपने दोस्तों मित्रों के पास सेर जरूर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए जो भी प्यारे बच्चे न्यू हैं वो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि आप लोग के लाइक और सब्सक्राइब करने से मनोवल जो है बढ़ता है प्यारे बच्चों तो आप लोग जितना ज़्यादा सपोर्ट कीजिए उतना अच्छा हम कर पाएंगे तो बस आप लोग ऐसी तरह सपोर्ट करते रहें तो मिलते हैं कल की वीडियों तब तक जय हैं जय भारें